स्वागत है आप सभी का Fact India Sports के इस वीडियो में और मैं हूं आपके साथ Divyanshu Jaiswal. रविचंद्रन अश्विन क्या वर्ल्ड कप फाइनल खेलेंगे? भाई ये सवाल तब से चल रहा है जैसी टीम इंडिया अहमदाबाद में लैंड हुई। अब ये सवाल क्यों आया? ये सवाल इसलिए आ रहा है कि जब कल टीम इंडिया ने वहां पर प्रैक्टिस सेशन किया, जब रोहित शर्मा, राहुल द्रविड़ और जो पूरा स्टाफ था के राहुल, रविचंद्रन अश्विन, ईशान किशन, रविंद्र जडेजा, कुछ लोग जो है कल ऑप्शनल प्रैक्टिस सेशन में आए थे। अब वहां पर हमने रोहित शर्मा को देखा, वो जब पिच को देख रहे थे, पिच का मुआयना कर रहे थे राहुल द्रविड़ के साथ, तो वहां पर रोहित शर्मा पिच के पास ही स्लिप की प्रैक्टिस कर रहे थे, स्लिप कैचेस की प्रैक्टिस कर रहे थे। और इसका मतलब यह है कि शायद स्पिनर्स को ज्यादा वहां पर मदद मिलने वाली, कैरी नहीं करेगी बॉल, ज्यादा बाउंस नहीं होगा, घुटने के नीचे बाउंस रहने की संभावना ऐसा माना जा रहा है। साथ ही साथ जो पिच की आज तस्वीरें आई वहां से, वहां पर एक तो वो काली मिट्टी की पिच है तो वो ऑलरेडी धीरे रहती, वो ज्यादा तेज नहीं रहती, उसमें ज्यादा तेजपन नहीं रहता। प्लस वहां पर हैवी रोलर्स जो हैं वो उस पिच पर चलाए जा रहे हैं, यानी कि इसका मतलब ये है कि ये पिच को धीमा किया जा रहा है, ये पिच और धीमी होती जाएगी जैसे जैसे गेम प्रोग्रेस करेगा। और जब गेम जो पिच है वो धीमी होती जाती है तो स्पिनर्स का रोल बढ़ जाता है। अब भारत के पास दो स्पिनर्स है, कुलदीप यादव, रविंद्र जडेजा, ये तो खेलेंगे। अब अगर पार्ट टाइम स्पिनर्स की बात करें तो रोहित शर्मा डाल लेते हैं, श्रेयस अय्यर डाल लेते हैं, सूर्या डाल लेते हैं, शुभमन गिल डाल लेते हैं, ये सब लोग जो गेंदबाजी कर लेते हैं। Virat Kohli right arm quick कह सकते हैं उनको, मीडियम कह सकते हैं। बट अगर एक प्रॉपर स्पिनर भारत लाए, जैसे रविचंद्रन अश्विन, जो इंडिया ऑस्ट्रेलिया मैच चेन्नई में हुआ था, वहां पर अश्विन खेले थे क्योंकि वो पिच उनके मतलब की थी। अब हर कोई ये प्रेडिक्ट कर रहा है कि शायद शायद Rohit Sharma world cup final की Playing 11 में एक बदलाव कर दें। वो एक बदलाव ये हो सकता है कि रविचंद्रन अश्विन को मौका मिल सकता है। अब उसका कारण क्या है? पहले तो पिच, सबसे बड़ी बात है पिच। पिच अगर धीमी साइड रही तो भाई स्पिनर्स को फायदा मिलेगा और वहां पर अश्विन गेम में आएंगे। दूसरी चीज, ऑस्ट्रेलिया को अश्विन का हवा है, ये आपको पता है। आप रेड बॉल फॉर्मेट में देखोगे या व्हाइट बॉल में देखोगे, David Warner, Marnus Labuschagne, Steve Smith, ये अक्सर अश्विन के ऊपर आउट होते हैं, अश्विन के खिलाफ आउट होते हैं। अश्विन का एक साइकोलॉजिकल जो हवा है ना, वो बना हुआ है ऑस्ट्रेलिया के आ, सारे बल्लेबाजों में। ये एक दूसरा फैक्टर हो गया। तीसरा, ऑस्ट्रेलिया के पास लेफ्ट हैंडर्स की अच्छी खासी जो है मात्रा है। आप देखोगे डेविड वार्नर वहां पर शुरू में देखेंगे आपको, वहां पर ट्रेविस हेड देखेंगे। तो ये जो है खिलाड़ी मेन, स्पेशली अगर ये दो खिलाड़ी अगर ओपनर्स आउट हो जाते हैं तो फिर अश्विन के लिए एक अच्छा रहेगा कि अगर अश्विन इनको आउट कर दे तो ऑस्ट्रेलिया के लेफ्ट हैंडर्स प्लस ऑस्ट्रेलिया के लिए अश्विन का हवा प्लस पिच, ये तीन फैक्टर्स अश्विन के पक्ष में जा रहे हैं। तो ऐसा हो सकता है कि अश्विन Mohammed siraj की जगह खेल जाए। देखिए, शमी और बुमराह को तो आप हटाने का सोच नहीं सकते, सूर्य कुमार यादव हटेंगे नहीं क्योंकि आपके पास ऑलरेडी बैटिंग की कमी है, आप सातवें नंबर तक बैटिंग कर रहे हो। तो एक जो खिलाड़ी है जिस पर तलवार लटक सकती है वो है Mohammed siraj. अब सिराज का प्रदर्शन श्रीलंका वाला मैच छोड़ दें तो बाकी उतना ज्यादा इंप्रेसिव नहीं रहा था जैसा उनका एशिया कप गया था। तो सिराज का प्रदर्शन प्रदर्शन जो है थोड़ा सा वो डाउन हुआ है। तो ऐसे में हो सकता है कि अगर पिच स्पिनर वाली हो तो शायद अश्विन गेम में आ सकते हैं, ये एक है। हालांकि Playing 11 में वर्ल्ड कप फाइनल में चेंज करना, जिन पिछले चार पांच मैचों में भारत ने कभी कोई चेंज नहीं किया, वहां पर अचानक से फाइनल में चेंज करना ये एक बड़ी बात हो जाएगी, क्योंकि विनिंग कॉम्बिनेशन से आप छेड़छाड़ नहीं करना चाहोगे। बट जो मदन लाल है पूर्व क्रिकेटर, उन्होंने भी कहा कि शायद अश्विन खेल जाए अगर वो जो ट्रैक है वो स्पिनर्स को मिले। हालांकि ये भी बोला उन्होंने कि भाई विनिंग कॉम्बिनेशन से छेड़छाड़ करना भी सही नहीं होगा। तो ये डिपेंड करेगा कि पिच कैसी है। पिच अगर ज़्यादा रैंक टर्नर होगी, रैंक टर्नर तो वैसे ज़्यादा नहीं होगी, बट अगर टर्न वाली हो गई तो शायद शायद आउटसाइड चांस है कि अश्विन खेल जाए। आपको क्या लगता है? आप अपनी राय कमेंट सेक्शन में दीजिए। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।